दोस्तों, मिठाई बांटने के लिए हो जाइए तैयार, क्योंकि जगत के पालनहार भगवान विष्णु जी और धन की देवी माता लक्ष्मी जी की कृपा से 5 अप्रैल पाप मोचनी एकादशी के दिन बना दिव्य दुर्लभ महा शुभ संयोग, गुरु पुष्प अमृत योग, धन लक्ष्मी प्राप्ति योग, सर्वार्थ सिद्धि योग। 12 राशियों में से 6 राशियां होंगी करोड़पति मालामाल। जी हां दोस्तों, आपको बता दें भगवान श्री हरि विष्णु जी माता लक्ष्मी की कृपा से 5 अप्रैल यानी कि पाप मोचनी एकादशी के दिन बन रहे दिव्य दुर्लभ महाशुभ संयोग, गुरु पुष्प अमृत योग, धन लक्ष्मी प्राप्ति योग और सर्वार्थ सिद्धि योग में अब 12 राशियों में से 6 राशि वालों की किस्मत चमकने वाली है। ये 6 राशि वाले धन से मालामाल होने वाले हैं। ये 6 राशि वाले करोड़पति बनने वाले हैं, स्वयं भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी। अब इन 6 राशि वालों के जीवन के सभी दुख दर्द संकट कष्ट हैं, उन सभी को दूर करने वाले हैं और अब इन 6 राशि वालों के जीवन में आने वाली है भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से अपार खुशियां ही खुशियां, जिससे इन 6 राशि वालों का जीवन बदल जाएगा। जी हां दोस्तों, वे खुशनसीब और भाग्यशाली 6 राशियां कौन कौन सी हैं, क्योंकि भगवान विष्णु जी माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से 5 अप्रैल यानी कि पाप मोचनी एकादशी के दिन धन से मालामाल होने वाली है। इस वीडियो में हम आपको उन्हीं 6 खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में संपूर्ण और सटीक जानकारी देने वाले हैं। वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण है, शुरू से अंत तक वीडियो को पूरा देखें दोस्तों। वीडियो को आगे शुरू करें। सबसे पहले भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी जी के सच्चे भक्त इस वीडियो को एक लाइक अवश्य कर दें और कमेंट बॉक्स में अपनी राशि भी डाल दें। आपकी राशि के अनुसार कोई भी उपाय होगा तो वो हम आपके कमेंट के रिप्लाई में बता देंगे। दोस्तों, आपको बता दें, सनातन धर्म में एकादशी तिथि का विशेष महत्व है। हर साल चैत्र मास के कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि को पाप मोचनी एकादशी का व्रत किया जाता है। इस बार 5 अप्रैल दिन शुक्रवार को पाप मोचनी एकादशी व्रत है। पाप मोचनी एकादशी के दिन भगवान विष्णु जी और धन की देवी माता लक्ष्मी की पूजा की जाती है। और आपको बता दें, शुक्रवार का दिन माता लक्ष्मी को समर्पित है, तो समझ ले कि इस बार जो भी उपाय करेंगे 100% लाभ मिलेगा। माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी का विधि विधान से आप पूजन करें, इस दिन 100% लाभ मिलेगा, सभी मनोकामनाएं पूर्ण होंगी। साथ ही साथ शुभ फल की प्राप्ति हेतु व्रत भी इस दिन किया जाता है। माना जाता है कि ऐसा करने से साधक को सुख शांति मिलती है और भगवान विष्णु जी माता लक्ष्मी प्रसन्न होते हैं।
धार्मिक मान्यताओं के अनुसार पाप मोचनी एकादशी व्रत के दौरान विष्णु चालीसा का पाठ करने से साधक की मनचाही मनोकामना पूर्ण हो जाती है। साथ ही जीवन की सभी प्रकार की समस्याओं से उसको छुटकारा मिल जाता है। तो दोस्तों, इस दिन आप विष्णु चालीसा का पाठ जरूर करें। पाप मोचनी एकादशी के दिन सुबह जल्दी उठकर ब्रह्म मुहूर्त में स्नान करें और व्रत का संकल्प लें। इसके बाद घर के मंदिर की अच्छे से साफ सफाई करें और एक चौकी पर भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी की मूर्ति आप स्थापित करें। भगवान विष्णु जी का पंचामृत से स्नान करवाएं और इसके बाद पीले रंग के फूल की माला चढ़ाएं और हल्दी का तिलक लगाएं। फिर भगवान विष्णु जी को पंचामृत और पंजीरी का भोग लगाएं और विष्णु जी का आप ध्यान करें। भगवान विष्णु जी की पूजा में तुलसी के पत्ते अवश्य शामिल करें। भगवान विष्णु जी को प्रसन्न करने के लिए विष्णु चालीसा का पाठ करें और अंत में भगवान विष्णु जी माता लक्ष्मी की आरती कर पूजा समाप्त करें। आपकी सभी मनोकामनाएं भगवान विष्णु जी माता लक्ष्मी पूर्ण करेंगी और आपके जीवन में आपको अपार धन संपत्ति की प्राप्ति हो जाएगी और आपके जीवन में सदैव खुशियां खुशियां रहेंगी। दोस्तों, बात कर लेते हैं उन छह खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में जो कि भगवान विष्णु जी और माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से 5 अप्रैल यानी कि पाप मोचनी एकादशी के दिन बन रहे दिव्य दुर्लभ महाशुभ संयोग, गुरु पुष्प अमृत योग, धन्य लक्ष्मी प्राप्ति योग और सर्वार्थ सिद्धि योग में यह छह राशि वाले करोड़पति बनने वाले हैं, मालामाल बनने वाले हैं। स्वयं विधाता भी नहीं रोक सकते। अब इन छह राशि वालों को करोड़पति बनने से, मालामाल बनने से 5 अप्रैल यानी कि पाप मोचनी एकादशी के दिन चलिए शुरू करते हैं। कौन कौन सी वे छह खुशनसीब और भाग्यशाली राशियां हैं। दोस्तों, आजकल की दुनिया में मनुष्य के लिए पैसा बहुत ही जरूरी चीज हो गई है। बिना पैसे के मनुष्य कोई भी कार्य करने में समक्ष नहीं हो पाता है। यदि किसी भी कार्य की शुरुआत की जाती है तो उसमें धन की आवश्यकता जरूर पड़ती है। बिना धन के कोई भी कार्य संपन्न हो ही नहीं पाता। हर व्यक्ति चाहता है कि उसके जीवन में धन की कभी भी कोई कमी ना हो। वह अपना जीवन सुख वैभव के साथ व्यतीत करना चाहता है, जिसके लिए दिन रात कड़ी मेहनत भी करता है, जिससे वह बहुत सारा धन अर्जित कर सके। परंतु इतनी मेहनत करने के बावजूद भी मनुष्य को सफलता प्राप्त नहीं हो पाती और वह सोच में पड़ जाता है कि इतनी मेहनत करने के बावजूद भी सफलता हासिल क्यों नहीं हो पाई। जी हां दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दें कि मनुष्य को मेहनत करने के साथ साथ उसकी किस्मत भी उसके साथ होनी चाहिए, क्योंकि यदि किस्मत साथ ना दे तो मनुष्य के जीवन में सफलता नहीं मिल पाती, और यदि किस्मत साथ दे तो मनुष्य अपनी कम मेहनत में ही अपनी इच्छा अनुसार सफलता प्राप्त कर सकता है। उसको सभी सुख वैभव की वस्तुएं प्राप्त हो जाती हैं।
हिंदू धर्म में ग्रह नक्षत्रों और राशियों को बहुत ज्यादा महत्व दिया जाता है। यदि ग्रहों या फिर किसी नक्षत्र पर भी छोटा या बड़ा प्रभाव देखने को मिलता है तो इसका सीधा असर व्यक्ति के जीवन पर भी देखने को मिलता है। कुछ लोगों पर इसका अच्छा प्रभाव पड़ता है तो वहीं कुछ लोगों पर इसका बुरा समय के साथ-साथ व्यक्ति को उसके जीवन में बहुत से बदलाव देखने को मिलते हैं। जी हां दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको कुछ ऐसी राशियों के बारे में जानकारी देने जा रहे हैं जिनकी सोई हुई किस्मत अब भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से चमकने वाली है और इन राशि वालों के जीवन के अच्छे दिनों की शुरुआत होने वाली है। जी हां दोस्तों, इन खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों में से बात करें तो पहली राशि की तो पहली राशि है मेष राशि। जी हां दोस्तों, मेष राशि वालों को बता दें कि इस समय शुभ महासंयोग से माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा से आपको अब लाभदायक स्थितियां देखने को मिल सकती हैं। आपके लिए इस समय में अब लाभदायक स्थितियां बनी हुई हैं। आपके लिए धन लाभ के अच्छे योग बनते दिखाई दे रहे हैं। आपको अपनी भविष्य के लिए जो योजनाएं आपने बनाए रखी हैं वे योजनाएं सफल होंगी और उन पर अमल करने का समय भी आ गया है। उन पर अमल करें, सफलता आपके हाथ लगेगी। साथ ही साथ अब आपको कई बड़े फायदे देखने को मिलेंगे। व्यवसाय के नए रास्ते बनते नजर आएंगे। जो व्यक्ति नौकरी पेशा वाले हैं उनको पद में उन्नति मिलेगी और उच्च अधिकारियों का पूरा सहयोग प्राप्त होगा। साथ ही साथ समाज में मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी। साथ ही साथ संतान प्राप्ति के इच्छुक लोगों को संतान प्राप्ति का सुख मिलेगा। माता पिता का आशीर्वाद आपको बड़ी ऊंचाइयों पर लेकर जाएगा। जी हां दोस्तों, मेष राशि वालों, माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से समय आपके लिए अनुकूल है। समय का भरपूर लाभ उठाएं। जी हां दोस्तों, इस लिस्ट में जो अगली राशि आती है वह खुशनसीब और भाग्यशाली राशि है कन्या राशि। जी हां दोस्तों, कन्या राशि वालों के लिए भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से अब समय खुशियों की सौगात लेकर आया है। जी हां दोस्तों, और यह आपके लिए बहुत ही लाभदायक समय सिद्ध होगा। जी हां दोस्तों, परिवार में सुख शांति आएगी। आपके रुके हुए समस्त कार्य अब समय पर पूरे हो जाएंगे। जीवन साथी से प्रेम बढ़ेगा। संतान पक्ष से कोई बड़ी खुशखबरी मिलने से मन आपका बहुत प्रसन्न रहेगा। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि आपके ऊपर बनी रहेगी, जिसकी वजह से आपके घर परिवार में खुशियों का वातावरण रहेगा। परिवार में कुछ नई चीजों का आगमन भी हो सकता है, जिसकी वजह से आपके घर परिवार में सुख शांति का वातावरण रहेगा। साथ ही साथ जो लोग व्यापारी हैं उनको व्यापार में अधिक मुनाफा देखने को मिलेगा। नौकरी पेशा लोगों को नौकरी से संबंधित कोई बहुत बड़ी खुशखबरी प्राप्त हो सकती है। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की कृपा से समय आपके लिए कन्या राशि वालों बहुत ही लाभदायक रहने वाला है।
जी हां दोस्तों, अब बात करें अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि की तो वह राशि है मीन राशि। जी हां दोस्तों, मीन राशि वालों पर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी अत्यंत मेहरबान है। जी हां दोस्तों, अत्यधिक कृपा आपके ऊपर बन रही है। मीन राशि वालों, भगवान श्री हरि विष्णु और माता लक्ष्मी का नाम लेकर कोई भी कार्य आप शुरू करेंगे या नया कोई बिजनेस शुरू करेंगे, आपको उसमें अवश्य ही बड़ी सफलता प्राप्त होगी। साथ ही साथ आप सामाजिक रूप से अपनी अलग पहचान बनाने में कामयाब होंगे। साथ ही साथ छात्रों के लिए शिक्षा के क्षेत्र में प्रगति के योग्य बन रहे हैं। परिवार का पूरा सहयोग मिलेगा, दाम्पत्य जीवन सुख में रहेगा। जी हां दोस्तों, कहना गलत नहीं होगा मीन राशि वालों, अब आपको वे सभी खुशियां प्राप्त होंगी जिनके आप हकदार हैं। भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की कृपा से आपको अब अनेकों प्रकार के लाभ, धन लाभ और बड़ी-बड़ी सफलताएं प्राप्त होने वाली हैं। जी हां दोस्तों, अब बात करें अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि की तो वह राशि है कुंभ राशि। जी हां दोस्तों, कुंभ राशि वाले लोगों को बता दें कि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी जी की कृपा से आपके लिए बहुत ही शुभ महासंयोग का निर्माण हो रहा है। जी हां दोस्तों, इन राशि के लोगों के कार्य और विचारों में एकाग्रता और शांति रहेगी। आप लगातार सफलता ताकि नए नए कीर्तिमान स्थापित करते हुए अपनी अलग पहचान बनाने में सफलता हासिल करेंगे। आप अपने कार्यों में जो भी लगे हुए हैं वे कार्य सफल होंगे। जी हां दोस्तों, आपको बता दें आपको आकस्मिक धन लाभ प्राप्ति के भी योग बन रहे हैं। व्यवसाय में भारी धन लाभ आपको प्राप्त होगा। आप जल्द से जल्द कोई नया वाहन या मकान खरीद सकते हैं, जिससे आपके घर परिवार में खुशियां बनी रहेंगी। जी हां दोस्तों, भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की कृपा से कुंभ राशि वालों समय आपके लिए बेहद अनुकूल है। इस समय का भरपूर लाभ उठाएं। जी हां दोस्तों, भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की कृपा से आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत बनी रहेगी और घर परिवार में खुशियां आएंगी। जी हां दोस्तों, बात करें अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि की तो वह राशि है तुला राशि। जी हां दोस्तों, तुला राशि वाले लोगों को बता दें कि आपके ऊपर भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि बन रही है, जिसकी वजह से आपको अत्यंत भारी धन लाभ प्राप्ति होने की संभावना है। साथ ही साथ इस राशि के लोगों को व्यापार और व्यवसाय में वृद्धि होगी। जो लोग नौकरी करते हैं उनको पद में तरक्की मिलेगी और साथ ही साथ वेतन वृद्धि के भी योग हैं। जो लोग विदेश में नौकरी करना चाहते हैं या विदेश में जाकर पढ़ाई करना चाहते हैं तो आपको इसमें सफलता अवश्य ही प्राप्त होगी।
जी हां दोस्तों, इस राशि के लोगों की आय में वृद्धि होगी। जो लोग संतान प्राप्ति की इच्छा रखते हैं उनको संतान प्राप्ति का भी सुख अवश्य ही प्राप्त होने वाला है। साथ ही साथ आपका प्रेम जीवन, दाम्पत्य जीवन, वैवाहिक जीवन बहुत ही खुशमय में और आनंदपूर्वक रहने वाला है। जी हां दोस्तों, बता दें कि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी के आशीर्वाद से तुला राशि वालों समय पूर्णता आपके पक्ष में है। जिस भी कार्य में आप हाथ डालेंगे वह कार्य आपका अवश्य ही सफल होगा। इस समय का आप भरपूर लाभ उठाएं और समय को अपने हाथ से आप ना जाने दें। जी हां दोस्तों, बात करें अगली खुशनसीब और भाग्यशाली राशि की तो वह राशि है वृषभ राशि। जी हां दोस्तों, वृषभ राशि वाले लोगों को बता दें कि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की विशेष कृपा आपके लिए बहुत ही अच्छा समय लेकर आने वाली है। जी हां दोस्तों, आपके मान सम्मान और प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी, जिसकी वजह से समाज में आपकी प्रशंसा की जाएगी। जी हां दोस्तों, आपको इस समय नए अवसर की तलाश है तो वह भी अवसर प्राप्त होगा, जिसकी वजह से आपके जो भी कार्य हैं वे सफल होते चले जाएंगे। आय के साधनों में वृद्धि होगी। साथ ही साथ यदि आप कोई नया व्यवसाय शुरू करने को लेकर योजना बना रहे हैं तो वह योजना भी आपकी अवश्य ही सफल होगी। वृषभ राशि वाले लोगों, आपके लिए धन लाभ के लिए अनेकों अवसर प्राप्त भी होने वाले हैं। यूं कहें कि धन लाभ प्राप्ति के आपके लिए अनेकों योग हैं। स्वयं माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु जी के आशीर्वाद से समय आपके लिए अनुकूल है। आप लोगों को बता दें कि आपके परिवार में खुशनुमा माहौल रहेगा, साथ ही साथ कारोबार में वृद्धि होगी। सामाजिक क्षेत्र में आपको सफलता प्राप्त होगी। अचानक से धन प्राप्ति आपको होने वाली है, जिससे आपकी आर्थिक स्थिति मजबूत होगी।